Welcome back to everyone, I am Rohan Sharma और आज हम बात करेंगे Prehistoric Cultures in India. हम सभी जानते हैं कि मानव के इतिहास में मानव ने हमेशा प्रोग्रेस की है, वो हमेशा आगे की ओर, एडवांसमेंट की ओर बढ़ा है। तो हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम Prehistoric Cultures के बारे में भी जानें, ताकि हम आने वाली जनरेशन को भी बता सकें कि पहला कल्चर कैसे हुआ करता था, आज का कल्चर कैसा है और आने वाला कल्चर कैसा होगा, जो आगे सोसाइटी डिसाइड करेगी। तो शुरू करते हैं। पहले हम जान लेते हैं क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस में कि जो कल्चर्स है वो किस तरह से रहा है, उसको हमने डिवाइड किया है। पहले बात करते हैं हम Paleolithic, जिसे हम ओल्ड स्टोन एज भी कहते हैं। ये फर्स्ट एज मानी जाती है। ये हमें 25 लाख और 8000 बीसी के बीच में मिलता है। दूसरा हमारा आता है मेसोलिथिक मिडल स्टोन एज, जिसे हम कहते हैं, वो 9000 बीसी से 4000 बीसी के बीच में हमें देखने को मिलता है। ये एज को इसलिए डिवाइड किया गया है क्योंकि एक नए नए टूल्स सीखे थे इंसान ने, नई नई चीज़ें सीखी थी, तो वैसे डिवाइड कर दिया गया है ताकि हमें समझने में आसानी हो सके। तीसरा हमारा आता है नियोलिथिक, जिसे हम न्यू स्टोन एज कहते हैं। इसमें इंसान ने और भी नई सारी चीज़ें सीखी थी। 7000 बीसी से लेके 1000 बीसी के बीच में हमें नियोलिथिक स्टोन एज देखने को मिलती है। फिर लास्ट हमारे पास आता है चैल्कोलिथिक, जिसमें कॉपर की शुरुआत हुई थी, नई चीज़ सीखी थी इंसान ने, जो बेसिकली 2100 बीसी से लेके 700 बीसी के बीच में हमें देखने को मिलता है। पहले हम बात करेंगे Paleolithic ओल्ड स्टोन एज की। तो Paleolithic पीरियड आप पहले देख लीजिए, पहले भी हमने बात की है, 25 लाख बीसी से लेके 8000 बीसी के बीच में हमें ये देखने को मिलता है। इसे हम आइस एज का पार्ट भी मानते हैं। आइस एज में आपको बता दूं कि नॉर्दर्न हेमिस्फेयर और सदर्न हेमिस्फेयर, या शॉर्ट में अगर आपको समझाऊं तो ऑलमोस्ट जितना भी हमारा अर्थ है उसका ज़्यादातर पार्ट जो होता था वो बर्फ़ से ढका होता था। तो इसलिए जो ह्यूमन थे, जो इंसान थे, वो किसी पर्टिकुलर लोकेशन में रहा करते थे, जैसे गुफाओं वगैरह में। तो इसलिए कहा जाता है कि जो Paleolithic पीरियड है वो आइस एज का भी पार्ट है, जो कि 1 लाख से 8000 बीसी तक देखने को मिलता है। उसके बाद हमने इसी एज में जाना था कि हम आग का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। Use of fire was started during this time. फिर हमने लैंड ब्रिजेस बनाना शुरू किया, तो इसका हमें पता चलता है कि लैंड ब्रिजेस की जो शुरुआत है वो बेसिकली Paleolithic पीरियड से ही हुई थी। Use of land bridges was found during this period. अब हम देखते हैं कि टूल्स कौन कौन से इस्तेमाल हुए थे Paleolithic पीरियड में। तो बेसिकली ये हमारी पहली एज है, ओल्ड स्टोन एज है, तो इसमें ज़्यादातर पत्थरों का इस्तेमाल किया गया था। हथौड़ा हमें पत्थरों का देखने को मिला था, cleavers, scrapers made out of bones, जो ज़्यादातर हड्डियों, जानवरों की हड्डियों से बने होते थे, पत्थरों के बने होते थे। तो इस तरह की चीज़ों का इस्तेमाल किया गया इंसान के द्वारा Paleolithic पीरियड में।
फिर हमारे पास आता है कि हैबिटेशन एंड ऑक्यूपेशन, यानी कि उस समय में लोगों का हैबिटेशन कैसा था, उनकी ऑक्यूपेशन कैसी थी। तो बेसिकली वो हंटर्स और गैदरर्स होते थे, यानी कि उस समय कोई कल्टीवेशन वगैरह नहीं होती थी, कोई खेती नहीं होती थी, एग्रीकल्चर नहीं होता था, यानी कि जानवरों का शिकार करके वो अपने भोजन का गुजारा करते थे, ठीक है। नोमैडिक पीपल थे, यानी कि वो एक जगह में नहीं रहते थे, एक प्लेस से दूसरे प्लेस जाते थे, एक स्थान से दूसरे स्थान जाते थे, तो उन्हें हम नोमैडिक पीपल कहते थे। नो सेटल्ड लाइफ, किसी एक जगह पे उनकी सिविलाइजेशन नहीं थी, जैसे कि हड़प्पन सिविलाइजेशन थी, तो उनको हम नोमैडिक पीपल कहते हैं। एग्रीकल्चर की कोई नॉलेज नहीं थी उनके पास। फाउंड शेल्टर इन केव्स, मैंने आपको पहले भी बताया है कि वो गुफाओं वगैरह में रहा करते थे। केव पेंटिंग्स की अगर हम बात करें इस पीरियड में, तो वो हमें भीमबेटका मध्य प्रदेश में देखने को मिलता है। अगर आप भीमबेटका मध्य प्रदेश में विजिट करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि वो पैलियोलिथिक पीरियड की ओल्ड स्टोन एज है, वो रिप्रेजेंट करता है, बेसिकली भीमबेटका रिप्रेजेंट करता है पैलियोलिथिक पीरियड को, ओल्ड स्टोन एज को। वहाँ हमें भालुओं की पेंटिंग देखने को मिलती है, 500 of which bears paintings. Important sites की अगर हम बात करें तो बिलान वैली है उत्तर प्रदेश में, जो पैलियोलिथिक कल्चर को रिप्रेजेंट करती है। सोहान वैली है, प्रेजेंट डे पाकिस्तान में है। फिर राजस्थान है थार डेजर्ट। उसके बाद वर्ल्ड की साइट्स हम जानते हैं जो कि पैलियोलिथिक कल्चर को रिप्रेजेंट करती हैं, अफ्रीका में, वेस्टर्न यूरोप में। तो ये रहा हमारे पास पैलियोलिथिक पीरियड। सेकंड हम बात करते हैं मेसोलिथिक पीरियड की, यानी कि मिडल स्टोन एज। उसका पीरियड पहले आप जान लीजिए, 9000 बीसी से लेकर 4000 बीसी तक हमें देखने को मिलता है मेसोलिथिक पीरियड। इस समय क्या हुआ कि क्लाइमेट थोड़ा सा चेंज हुआ। मैंने आपको पहले बताया था कि पैलियोलिथिक पीरियड में ज़्यादातर जो हिस्सा था वो बर्फ़ से ढका होता था। इस पीरियड में क्या हुआ, क्लाइमेट थोड़ा वार्म हुआ, यानी कि बर्फ़ पिघलने शुरू हो गई, ड्राई होना शुरू हो गया इस एज में, तो क्लाइमेट चेंज हमें देखने को मिलता है। फिर जो फ्लोरा एंड फोना है उसमें भी हमें चेंजेस देखने को मिलता है। जो स्पीशीज़ होती हैं, जो प्लांट की स्पीशीज़ होती हैं, उसमें भी हमें थोड़ा सा चेंज देखने को मिलता है। This made it possible for human beings to move to new areas. मैंने आपको कहा था कि पैलियोलिथिक में वो एक ही लोकेशन में रहा करते थे क्योंकि बर्फ़ से ढका होता था सब कुछ, नॉलेज नहीं थी उनके पास। तो अब इंसान को पता चल गया कि अब हम बाहर निकल सकते हैं क्योंकि अब धूप निकलने शुरू हो गई, ज़्यादातर हिस्सा जो था वो अब बर्फ़ का नहीं रहा। तो उन्होंने दूसरे एरियाज़ में जाना शुरू कर दिया और नई नई नॉलेज को एक्वायर किया। इसे हम ट्रांजिशनल पीरियड भी कहते हैं, इंटरमीडिएट पीरियड भी कहते हैं, between the Paleolithic and the Neolithic periods. Thus it is also sometimes referred as the late stone age. पहले जो थी वो ओल्ड स्टोन एज थी, इसे हम बोलते हैं लेट स्टोन एज। अब हम और भी ज़्यादा एडवांस हो गए। अब हमने कौन कौन से टूल्स का इस्तेमाल किया?
Blades का इस्तेमाल किया, डैगर्स का इस्तेमाल किया, स्पेयर हेड्स का इस्तेमाल किया, क्रिसेंट्स का इस्तेमाल किया, एरो हेड्स जो होते हैं उसका इस्तेमाल किया, ट्रायंगल्स का इस्तेमाल किया, सिकल्स, ट्रेपीजेस का हमने इस्तेमाल किया। तो जान लेते हैं कि मेसोलिथिक की साइट्स इंडिया में कौन कौन सी हैं जो कि मेसोलिथिक कल्चर को रिप्रेजेंट करती हैं। तो राजस्थान में है Bagor, had a microlithic industry. Microlithic industry यानी कि हमने पत्थरों का इस्तेमाल और भी ज़्यादा अच्छे से करना सीख लिया, हमने पत्थरों को और भी ज़्यादा तीखा बना दिया, तो उसे हम बोलते हैं माइक्रोलिथिक इंडस्ट्री, यानी कि छोटी छोटी चीज़ें भी हमने बनाना शुरू कर दी। आदमगढ़ मध्य प्रदेश में earliest evidence of domestication of animals. अब हमने यहाँ पे जानवरों का डोमेस्टिकेशन करना, उनको पालना भी शुरू कर दिया था। Lalganj in Gujarat, earliest evidence of burial of dead और फाउंड। अब हमें यहाँ पे देखने को मिलता है कि हमने इंसानों को, जानवरों को दबाना भी शुरू कर दिया था, तो वो भी एक नॉलेज एक्वायर की थी हमने मेसोलिथिक कल्चर में। फिर हम बात करते हैं न्यूयोलिथिक पीरियड, जिसे हम न्यू स्टोन एज कहते हैं। अब ये स्टेज और भी ज़्यादा एडवांस है, अब ह्यूमन ने और भी ज़्यादा नई नई चीज़ें सीख ली। इसका पीरियड पहले आप देख लो, 7000 BC से लेके 2500 BC तक ये रहता है न्यूयोलिथिक पीरियड। टूल्स की हम इस्तेमाल की बात करें तो टूल्स हमें बेसिकली यहाँ पे पॉलिश्ड स्टोन टूल्स हमें देखने को मिलते हैं, यानी कि हमने कलर्ड टूल्स का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और भी ज़्यादा उनको पॉलिश करना शुरू कर दिया। Burin saws chisels were found. ये बेसिकली ये भी पत्थरों की कुछ प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं, पत्थरों से रिलेटेड ही होते हैं, उसे हम ये कहते हैं burin saws and chisels. Black burnished ware आप नीचे देख सकते हैं कि किस तरह से ये कटोरा वगैरह है, पतीला वगैरह है, तो इससे हमें पता चलता है कि हमने पॉलिश्ड चीज़ें का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था, जिसे हम ब्लैक बर्निश्ड वेयर कहते हैं। Grey ware, matte impressed ware used in pottery, basically pottery होती थी ये सारी की सारी, जिनकी भी मैंने अभी बात की है। सिस्टमेटिक एग्रीकल्चर हमें देखने को मिलता है। Was started that was made possible due to change in the climate. अब क्लाइमेट चेंज हुआ, हमने नॉलेज को एक्वायर किया, नॉलेज को फिर हमने फील्ड में लगाया, तो हमें सिस्टमेटिक एग्रीकल्चर के बारे में पता चल गया। यूज़ ऑफ ए फर्टिलाइज़र, हमने फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करना सीखा, सिकल का इस्तेमाल करना सीखा, पोट्री का इस्तेमाल करना सीखा हमने एग्रीकल्चर में। Slash and burn system was used. आप पहले स्क्रीन में देखिए, मैंने लिखा हुआ है slash and burn system is also known as a shifting cultivation. तो बेसिकली ये एक शिफ्टिंग कल्टीवेशन होती थी कि जो भी हमने खेती की है उसके बाद में जो भी जो मिलते थे स्टबल्स मिलते थे उनको हम जला देते थे और फिर दूसरी लोकेशन में हम शिफ्ट हो जाते थे। इसे हम कहते हैं शिफ्टिंग कल्टीवेशन। बेसिकली उस समय में इसको हम स्लैश एंड बर्न सिस्टम भी कहते थे। हॉर्स ग्राम की खेती हमें देखने को मिलती है, रागी की खेती हमें देखने को मिलती है। व्हील डिस्कवर हुआ था इस एज में। Domestication of cattle, sheep, goats का हमें देखने को मिलता है। Evidence of dogs, pigs, chickens are also found. Fire baked earthen pots are found at many places.
इंपॉर्टेंट साइट्स की हम बात करते हैं जो रिप्रेजेंट करती हैं न्यूयोलिथिक कल्चर को। बुर्जा होम 2700 BC Kashmir में है, गुफकराल 2000 BC Kashmir में है, चिरंद 2000 BC Patna में है, south of Godavari river represent करता है न्यूयोलिथिक कल्चर को। Hills of Assam, Garo hills Meghalaya में, वो भी रिप्रेजेंट करता है न्यूयोलिथिक कल्चर को। अब लास्ट हमें देखने को मिलता है चालकोलिथिक एज, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसका पीरियड आप देख लीजिए 2100 BC से लेके 700 BC तक, क्योंकि हमने इसमें कॉपर का इस्तेमाल करना सीख लिया था। जब हमने कॉपर का इस्तेमाल करना सीख लिया तो इंसान जो है, ह्यूमन जो है, वो और भी ज़्यादा एडवांस स्टेज में आ गया। और इस पीरियड को हम ट्रांजिशनल पीरियड कहते हैं between the Neolithic and the Bronze age. Main tools कौन कौन से थे जिसका हमने इस्तेमाल किया है चालकोलिथिक एज में? वो बने होते थे स्टोन्स के, पत्थरों के बने होते थे और बेसिकली कॉपर के बने होते थे, क्योंकि कॉपर को हमने डिस्कवर कर लिया था। ज़्यादातर लोग इसमें फार्मिंग एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते थे। यूनिक फीचर है कि यहाँ पे हमें ब्यूरियल प्रैक्टिस देखने को मिलती है। कुछ इंपॉर्टेंट इंडियन साइट्स की हम बात करते हैं चालकोलिथिक एज की, वो है गिलंद राजस्थान में, बालाथल राजस्थान में, आहार राजस्थान में। तो ये था overall prehistoric cultures of India. तो इस तरह की वीडियोस अगर आपको और चाहिए हैं तो प्लीज़ आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, मोटिवेशन मिलेगा। So thank you very much and God bless you. Thank you.